हक ही नहीं, कुछ फर्ज भी, भाग टूग। उन्नती का वीडियस पूरा हो गया, वापस आकर उसने भारत की मानिता के लिए परिच्छा भी उत्रेन कर ली। इंटर्ण्सिप के बाद उसे लाइसेंस मिल गया, माबाप का सीना गर्व से चौड़ा हो गया। उन्नती ने एक पीजी डेंटिस्ट रवी को जीवन साथी के रूप में पसंद कर लिया। रवी को दहेश नहीं चाहिए था, पर घर वालों को साधी धूम धाम से चाहिए थी। ठीकी तो है पापा, साधी रोज रोज थोड़े ही होती है, अब ये लोग दहेश तो नहीं ले रहे हैं नुन्नती मम्मी पापा को दलील के साथ राजी करने की कोशिस में थी। हाँ हाँ हो जाएगा, तु चिंता मत कर। सुकांत ने उसे तसली देते हुए कहा। जैसे जैसे सुकांत और निधी ने बड़ी बेटी को फाइप इस्टार होटल से बिदा किया, मम्मी पापा मुझे पढ़ने का सौक था, सो पढ़ लिया। प्रैक्टिस वगरा मेरे बस की नहीं, मुझे तो बस घूमना, फिरना और मस्ती करना है। लोन का आप देख लेना, मेरे पास वहाँ बैंक का कोई लेटर बेटर नहीं जाना चाहिए, वरना बड़ा बुरा फील होगा सुसुराल में। रवी को मैंने लोन के बारे में कुछ नहीं बताया है। उन्नती ने जाते जाते दो टूक अपना मन तब बता डाला। रवी को मालूम है, तु काम नहीं करेगी। सुरम को जब मालूम हुआ, तो उसने हैरानगी से पूछा। इस पर उन्नती बोली, और क्या, कह रहेते कुछ करनी की जरूरत नहीं है, बस रानी बनकर रहना पलकों पर बैठा कर रखेंगे, तु देखना। और वह हस दी। दीदी, तुम्हें मालूम है ना कि मम्मी पापा अब रिटायर हो चुके हैं, हम लोगों के चक्कर में बिचारे मकान तक नहीं बनवा सके। बैंक से स्टूडेंट लोन तो हई है, प्राइवेट लोन अलग से, बिदेश की पढ़ाई उन्हीं कितनी महगी पढ़ी पता है। भाई तू तो लड़का है, सीए बनते ही बढ़ियां कमपनी में लग जाना है, तू ठहरा तेज दिमाग, फिर धड़ा धड़ पैसे कमाएगा तू, थोड़ा ओवर टाइम भी कर लेना हमारे लिए, मुझे तो ग्रहस्ती सभाल ले दे, लाइफ इंजॉय करनी है मुझे त वे अपने लंबे नाखुनों में लगी ताजा नेल पॉलिस सुखाने लगी, कमाल है दीदी, पहले विदेश की महंगी प्रोफेशनल पढ़ाई पर खर्च करवाया, फिर फाइफ इस्टार में साधी की, देहज ना देने पर भी इतना खर्च हुआ, जिसकी कोई गिंती न पर अपना लोन तो चुकता कर, जो बैंक से तुमने अपने नाम लिया है, काम क्यों नहीं करोगी, फिर प्रोफेशनल पढ़ाई क्यों की, इतना पैसा क्यों बरबाद करवाया, जब तुम्हे केवल हाउस वाइफ ही बनना था, तू तो करेगा ना भाई काम, तुम काम नह से मैंने डॉक्टरी की पढ़ाई नहीं की, जबकि मैं बचपन से ही डॉक्टर बनना चाहता था, घर के इस्तिती देखकर अपना इरादा ही बदल लिया ना, ना ना करते ही, करते भी इतना खर्चा करवा डाला, कर्ज में डूब गये हैं मम्मी पापा, शर्म नहीं आती त कब जीएंगे वे अपने लिए, कभी सोचा है, तू है ना उनका बेटा, करना सेवा, सारी उम्म लायक बेटा बनकर, वाह, बाकी हर चीज में बराबरी, पर जिम्मेदारी में नहीं, वे तो सुक्र है, मकान नहीं बना, वरना बिकवा कर उसमें से भी अपना सेर लेती, छो खुस रहो, सुरम बाकी का सारा उफान पी गया, उधर काव्या ने भी लंदन में कमाल कर दिया, वहीं अपने एक दोस्त परतीक से व्याहर चालिया, एक महीने के गर्व से थी, पढ़ाई अधूरी छोड़कर भारत लोट आई, ससुराल वालों ने उसे सुईकारा नहीं, वह कटर रीत रिवाजों वाले दच्छिर भारतिय मूल के थे, बड़ी जद्दो जहत की बाद राजी हुए, पर घर में फिर भी नहीं रखा, लिहाजा परतीक और वह घर से अलग रहने पर मजबूर हो गए, दोनों में से किसी के अभी जौब में ना होने की वज़े से सा सारा खर सुकांत और निधी के कंदों पर ही आ गया, काब्या ने तो पढ़ाई छोड़ी दी थी, पर प्रतीक ने अपना MBA पूरा कर लिया, बाद में उसे जौब भी मिल गई, उदर उन्नती की ससुराल की असलियत सामने आने लगी, आए दिन साज तकाजा करती, ताने देत बहु, तुम्हारी हर महिने की इंकम कहां है, हमने रभी को तुमसे साधी की इजाजत इसलिये दी थी कि दोनों मिल गई होता है क्या घर परिवार का इसकर बढ़ाने में मदद करोगे, वैसे ही लंबा चोड़ा परिवार है हमारा, बहु, तुमसे ना घर का काम समाला जाता है ना बाहर का, देखती हूं रभी भी कितने दिन तुम्हारी आरती उतारता है, भन्नाई हुई सास रेवती महिने बाद ही अपने असली रूप में आ गई थी, रभी जब अपने दोस्तों की प्रोफिशनल वर्किंग पत्मियों को देखता, तो उन्नती को लेकर अपमानि हाचा महसूस करता, रोज-रोज दोस्तों की महंगी पार्टियों से उसे हाथ खीचना पड़ता, उन्नती को ना धंक कुछ पकाना आता था, ना कुछ सलीके से करने सीखने में ही दिलचस्पी लेती, सजने सवरने में वक्त बरबात करती, फिर वही हुआ जो सुरमने कहा था खर्चे से रभी परेशान था, क्योंकि अपनी बहनों की सस्राल और इस्तेदारी निभाने के लिए वही एक जरिया था, उस पर छोटे भाई आकास की पढ़ाई भी उसके सिर थी बहनों की सस्राल वालों ने उसकी पुस्तेनी प्रॉपर्टी बिक्वा कर उसमें से हिस्चा लेने के बाद भी मूब बंद नहीं किया आई दिन फरमाई से होती रहती, जिन से घर के सभी सदस चीड़े चीड़े से रहते तब उन्नती को समझ आया कि बहनों की साधी के बाद प्रॉपर्टी और पैसों में ही नहीं घर की जिम्मेदारियों में भी अपनी कुछ हिस्सेदारी सबजनी चाहिए उन्नती को मम्मी पापा और सुरम की बहुत याद आई आखे सजलो उठी कितनी मुश्किल हुई होगी उन्हें इतने कम पैसों में वे कैसे घर चलाते थे हमारी जरूरतें सोग पूरे करते रहे वे अपना तो उनसे सब कुछ करवा लिया हमने पर उनकी जरूरतों को कभी न समझा सिर्फ नाम के लिए महंगी पढ़ाई कर ली अपनी मस्ती और स्वार्थ के चलते ना काम किया ना अपना लोन ही चुकाया वे आत्म ग्लान से भर उठी सब्ता उपरांत उनकी ने रवी की मदद से एक प्राइबेट डेंटल हॉस्पिटल में काम करना शुरू कर दिया रवी से उसने साप कह दिया जानती हूँ कि और कुछ तो मम्मी पापा लेंगे नहीं पर कम से कम अपना एजुकेशन लोन जो मैंने लिया था उसे अवस्च चुकाना चाहूंगी तुम्हें कोई अत्राज तो नहीं रवी ने प्यार से उसके कंधे पर हाथ रख मन ही मन सोचा की कास उसकी बहने भी ऐसा सोच पाती कुछ सालों बाद काब्या के ससुलार वालों ने उसे अपना लिया उधर पर तीक को बड़ी परमोसन मिली उसने USA के क्लाइन से अपनी कंपनी को बड़ा फाइदा पहुँचाया था वे एक जटके में उच्छे ओहदे पर पहुँचा काब्या को ऐसो आराम की सारी सुबदाएं मिलने लगी तो उसे रह रहकर ममी पापा और घर की परिस्तियों से जूचते भाई की तकलीब ध्यान आने लगी कि उसने कैसे कैसे उनका साथ दिया हम बहनों तो निकम्मी निकले उसका मन पस्चा काप से भर उठा फिर उसने उन्नति से मन की पीड़ा सेयर की तो उन्नति ने उस से इधर सुकांत्र के गाउं की वर्सों से मुकदिवे फसी पैट्रक संपत्ति का फैशला उनके पच्च में हो गये करीब प्यास लाख उनकी जोली में आ गए सुक्र है निदी जो फैसला हमारे पच्छ में हो गया देर आए दुरुस्त आए मैंने सुरम्म को आफिस में ही फोन कर बता दिया आता ही होगा उन्नती और काब्या को भी खुस खबरी दे दो उन्हें संडे को आने को कहना सुकांत के सुरों में खुसी और उत्साच लग रहा था वे जल्द ही अपनी खुसी तीरों बच्चों में बाट लेना चाहते थे और रकम भी संडे को तो दोनों वैसे भी आने वाली हैं रच्छा बंधन जो है तभी सर्प्राइज देंगे अभी नहीं बताते हैं निधी बोली